नमस्कार दोस्तों, Quality HUB India के इस नए प्रोग्राम में मैं आर्यन विश्वकर्मा आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस प्रोग्राम में हम Resistance Welding और types of Resistance Welding के बारे में डिटेल में जानेंगे। लेकिन प्रोग्राम शुरू करने से पहले सारे नए व्यूअर्स को मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब बटन क्लिक करके सब्सक्राइब हो जाइए और बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो के अपलोड पे नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करना ना भूलें और इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ में अवश्य शेयर करें ताकि उन्हें भी कुछ सीखने का मौका मिले और हमसे जुड़ने का मौका मिले। और हाँ दोस्तों, हमारा दूसरा चैनल ज्ञान ज्योति इंडिया को भी चेक करना ना भूलें, वहां भी आपको काफी अच्छे अच्छे लर्निंग वीडियोस मिल जाएंगे। तो आइए दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करते हैं। दोस्तों, Resistance Welding का जो डेवलपमेंट है ये अर्ली 1900 में किया गया था और Resistance Welding करने के लिए ये जो प्रोसेस है इसमें हीट की जरूरत पड़ती है, जो कि इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस के द्वारा दो कंपोनेंट में प्रेशर अप्लाई करके उसको जोड़ा जाता है। और Resistance Welding करने के लिए हमें कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड, शील्डिंग गैस या फ्लक्स की जरूरत नहीं पड़ती है। दोस्तों, Resistance Welding काफी सारे एडवांटेजेस हैं। एक तो ये है कि हाई welding रेट, इसमें आप काफी फास्ट रेट में प्रोडक्शन कर सकते हैं। इसमें धुआं कम निकलता है, जैसे कि बाकी welding में, जैसे कि मिग welding होता है उसमें काफी गैस निकलता है, काफी धुआं निकलता है। इसके अलावा भी काफी सारे welding हैं जहां पर कि धुआं काफी निकलता है, तो इसमें धुआं बहुत ही नॉमिनल निकलता है। कॉस्ट इफेक्टिव वेल्ड मिलता है आपको। ऑटोमेशन करना काफी आसान होता है, इसमें फिलर मटेरियल की जरूरत नहीं पड़ती है और डिस्टोर्शन इसमें काफी कम होता है। लेकिन एडवांटेजेस के साथ साथ कुछ डिसएडवांटेज भी हैं इलेक्ट्रिकल Resistance Welding में, उसे भी जान लेते हैं। इसमें इक्विपमेंट का कॉस्ट थोड़ा सा ज्यादा होता है। अगर डिसकंटिन्यूअस वेल्ड हो तो उसमें स्ट्रेंथ थोड़ा कम होता है। इसमें जो हम मटेरियल के थिकनेस का जो welding करते हैं उसमें कुछ लिमिटेशंस हैं। मैक्सिमम इसमें हम 6 एम एम तक के मटेरियल को वेल्ड कर सकते हैं। वैसे कुछ कंडीशन में हल्का फुल्का उससे ज्यादा भी होता है, लेकिन इक्विपमेंट की कॉस्ट काफी हाई हो जाती है। क्योंकि इक्विपमेंट का जो कॉस्ट होता है काफी हाई होता है और इक्विपमेंट भी थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, इसलिए इसको मेंटेन करने के लिए स्किल्ड मैन पावर की जरूरत पड़ती है। दोस्तों, Resistance Welding काफी तरह के होते हैं। आज जो हम जानने वाले हैं, हम आज सेवन टाइप्स के Resistance Welding के बारे में जानेंगे। तो पहला जो Resistance Welding हम जानने वाले हैं वो है Spot welding, फिर Seam Welding, थर्ड जो है Projection welding, फोर्थ जो है Flash welding, फिफ्थ जो है Stud Welding, सिक्स जो है Percussion welding और सेवन जो है वो हाई फ्रीक्वेंसी Resistance Welding के बारे में हम जानेंगे। तो इस सात welding के बारे में आज हम जानने वाले हैं। आइए इन्हें एक एक करके समझते हैं। तो पहले ले लेते हैं Spot welding. दोस्तों, रेजिस्टेंस Spot welding करने के लिए दो इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि दो मटेरियल को जो कि लैप जॉइंट में रहते हैं उसको प्रेशर अप्लाई करने के बाद में मोल्टन स्टेज तक लाते हैं और उसके बाद में वेल्ड जॉइंट क्रिएट होता है। और यहाँ पर टिपिकल फेजेस जो हैं रेजिस्टेंस Spot welding के वो बताए गए हैं। तो पहले फेज में देखिए प्रेशर अप्लाई किया गया है, फिर करंट ऑन किया गया, फिर करंट को ऑफ किया गया, प्रेशर को ऑन रखा गया है और फोर्थ स्टेज में प्रेशर को रिलीज किया गया है, और प्रेशर रिलीज करने के बाद फिर इलेक्ट्रोड जो होते हैं वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और वेल्ड नगट क्रिएट होता है। जो वेल्ड जॉइंट होता है, जो बीड क्रिएट होता है, उसे वेल्ड नगट कहते हैं। दोस्तों, रेजिस्टेंस Spot welding करने के लिए जिस मटेरियल का हमें welding करना है, जो दो मटेरियल हमको welding करना है, उनके सरफेसेस क्लीन होने चाहिए, उसमें रस्ट, डस्ट या ऑयल्स वगैरह नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपका जो वेल्ड नगट है वो स्ट्रांग नहीं होगा, फ्यूजन स्ट्रांग नहीं होगा, तो वेल्ड फेलियर होने के चांसेस रहते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर आप जो देख रहे हैं टिपिकल Spot welding का क्रॉस सेक्शन है। ये दो इलेक्ट्रोड है और ये दो मटेरियल है जिसको कि लैप जॉइंट में वेल्ड किया जा रहा है। और welding करने के बाद में जो एरिया निकल के आ रही है, रेड कलर में जो दिख रहा है, ये हीट अफेक्टेड जोन है, जहां पर कि वेल्ड होने के बाद में जो नगेट बनता है उसे वेल्ड नगेट कहते हैं। और दोस्तों, Spot welding जो है ये काफी कॉमनली इस्तेमाल किया जाता है मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में। इनफैक्ट ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में जो ऑटोमोटिव के जो बॉडीज होते हैं उसमें सीट्स को ज्वाइन करने के लिए Spot welding काफी कॉमनली इस्तेमाल किया जाता है। आइए दोस्तों, आप जब जानते हैं कि types of spot welding machine क्या-क्या होते हैं, तो टिपिकली जो इंडस्ट्री में इस्तेमाल किए जाते हैं सिंगल Spot welding मशीन होते हैं और मल्टीपल Spot welding मशीन होते हैं। और जैसे कि नाम बता रहा है सिंगल स्पॉट मतलब एक बार में एक ही स्पॉट होगा, और मल्टीपल Spot welding मशीन में एक बार में मल्टीपल स्पॉट हो सकते हैं। मल्टीपल मतलब दो या दो से अधिक स्पॉट हो सकते हैं एक बार में। और यहाँ पर आप जो पिक्चर देख रहे हैं ये सैंपल पिक्चर है, ये सिंगल Spot welding मशीन का पिक्चर है और दूसरा जो है ये मल्टीपल Spot welding का है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मल्टीपल इलेक्ट्रोड्स हैं और यहाँ पर ये दो इलेक्ट्रोड होते हैं जो कि सिंगल स्पॉट क्रिएट करते हैं और यहाँ पर मल्टीपल इलेक्ट्रोड्स हैं जो कि मल्टीपल स्पॉट क्रिएट करते हैं। और दोस्तों, सिंगल Spot welding मशीन जो होता है ये typically two types of single spot welding machine का इस्तेमाल किया जाता है इंडस्ट्री में, जो होता है रॉकर आर्म टाइप और प्रेस टाइप। इसे भी जान लेते हैं। तो यहाँ पर आप जो देख रहे हैं पिक्चर, ये जो है काफी simple rocker arm spot welding machine है। ये सिंपलेस्ट वर्जन है Spot welding मशीन का और मोस्ट कॉमनली इसको इस्तेमाल किया जाता है। और इसमें दो आर्म होते हैं, उसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं और टिपिकली जो नीचे वाला इलेक्ट्रोड होता है ये स्टेशनरी होता है और ऊपर वाला जो होता है ये मूविंग रहता है। और जिन पार्ट्स को वेल्ड करना होता है, जिन सीट्स को वेल्ड करना होता है, उन सीट्स को इलेक्ट्रोड्स के बीच में रखते हुए इस आर्म को मूव किया जाता है, जो कि, अ, करंट अप्लाई करता है, प्रेशर अप्लाई करता है और पार्ट को फ्यूज करता है। और दोस्तों ये दूसरा जो है ये है press type spot welding machine और ये काफी हैवी welding मशीन होता है जो कि हैवी सेक्शन को वेल्ड करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और इसमें भी मूवेबल इलेक्ट्रोड होता है, ऊपर वाला इलेक्ट्रोड जो होता है मूव करता है, नीचे वाला स्टेशनरी होता है। दोस्तों Spot welding करने के लिए अच्छा स्पॉट के लिए, यानी कि अगर आपका जो नगट होता है, अगर नगट अच्छा चाहिए, उसके लिए कुछ Spot welding के क्रिटिकल पैरामीटर्स होते हैं, हमको उसको मैनेज करना होता है। जो क्रिटिकल पैरामीटर्स होते हैं वो हैं इलेक्ट्रोड फोर्स और diameter of electrode contact surface, squeeze time, weld time, hold time, off time और करंट। अगर हम इसको प्रॉपरली मैनेज करेंगे तो हमारा welding अच्छा होगा। अब इनको जरा एक करके समझ लेते हैं। दोस्तों, इलेक्ट्रोड फोर्स का जो पर्पस होता है कि जो दो पार्ट हम जिनको कि वेल्ड करने वाले हैं उनको प्रेस करके स्क्वीज करना होता है। फोर्स काफी कैलकुलेटेड होना चाहिए, फोर्स इतना होना चाहिए कि वेल्ड प्रॉपरली हो। फोर्स अगर ज्यादा हो गया तो भी प्रॉब्लम है और फोर्स अगर कम रहेगा तो भी प्रॉब्लम होगा। दोस्तों, जब इलेक्ट्रोड फोर्स इंक्रीज किया जाता है तो उसमें हीट एनर्जी जो होती है वो डिक्रीज होती है और इसका मतलब होता है हमें हायर इलेक्ट्रोड वेल्ड फोर्स की जरूरत पड़ती है हायर वेल्ड करंट प्रोड्यूस करने के लिए। और जब वेल्ड करंट हायर हो जाता है तो उसमें पार्ट्स और इलेक्ट्रोड्स के बीच में स्पैटर क्रिएट होने की चांसेस रहती है जो कि डिफेक्ट क्रिएट कर सकता है। दोस्तों, सही स्पॉट वेल्ड के लिए जो एडिक्वेट इलेक्ट्रोड फोर्स होता है वो है 19 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। लेकिन उसमें एक प्रॉब्लम है कि आपको इलेक्ट्रोड फोर्स जो है उसको ग्रेजुअली इंक्रीज करना होता है। आइए अब diameter of electrode contact surface के बारे में जानते हैं कि इलेक्ट्रोड का जो डायमीटर होता है वो कितना इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। दोस्तों, Spot welding में जो नगट डायमीटर क्रिएट होता है उसको सिलेक्ट करने के लिए जो फॉर्मूला है वो है five into T to the power half point five और टी जो है यहाँ पर वो सीट थिकनेस है। यानी कि इस रूल को अगर हम फॉलो करें और टी यानी कि सीट का थिकनेस को अगर हम वन एम एम रखते हैं, यानी कि दोनों सीट का थिकनेस को अगर हम वन एम एम रखते हैं, इसको ज्वाइन करना है तो हमारा जो नगट डाया हो जाएगा वो हो जाएगा फाइव एम एम का। दोस्तों, जितना हमें नगट डायमीटर चाहिए होता है हमें इलेक्ट्रोड कॉन्टैक्ट सरफेस जो होता है उसे थोड़ा सा बड़ा रखना होता है। जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल अगर आपको फाइव एम एम का नगट डाया अगर चाहिए तो आपका जो इलेक्ट्रोड डाया है वो आपको सिक्स एम एम का रखना पड़ेगा। और जो सिक्स एम एम का जो इलेक्ट्रोड डाया होता है वो पॉइंट फाइव से लेके one point two five M M के थिकनेस के लिए सूटेबल होता है। और जो कॉन्टैक्ट डायमीटर होता है सिक्स एम एम का, ये I S O standard को भी कंफर्म करता है। आइए दोस्तों जानते हैं कि स्क्वीज टाइम क्या होता है। तो स्क्वीज टाइम जो होता है ये इनिशियल एप्लीकेशन जब आप इलेक्ट्रोड फोर्स का अप्लाई करते हैं पार्ट पे और करंट पास ऑन होता है उस टाइम को स्क्वीज टाइम कहते हैं। स्क्वीज टाइम काफी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि जब तक इलेक्ट्रोड फोर्स जो है वो पूरा अप्लाई नहीं हो जाए तब तक स्क्वीज टाइम उसको होल्ड करके रखता है और एक बार पूरा प्रेशर अप्लाई हो जाता है उसके बाद में स्क्वीज टाइम आपका खत्म हो जाता है। फिर आता है वेल्ड टाइम। और दोस्तों वेल्ड टाइम जो होता है ये होता है कि जब हम welding करंट अप्लाई करते हैं मटेरियल में, जितने देर के लिए अप्लाई होता है उस टाइम को हम कहते हैं वेल्ड टाइम। और वेल्ड टाइम जो होता है वेल्ड टाइम को हम मेजर करते हैं साइकिल्स ऑफ लाइन वोल्टेज में। और एक साइकिल जो होता है one by fifty of a second होता है फिफ्टी हर्ट्ज पावर सिस्टम में। आइए दोस्तों अब जानते हैं कि होल्ड टाइम क्या होता है। होल्ड टाइम को हम कूलिंग टाइम भी कहते हैं, जैसे कि नाम बता रहा है कूलिंग टाइम। दोस्तों ये होल्ड टाइम वो होता है जब इलेक्ट्रोड फोर्स आपका अप्लाई किया हुआ है और पार्ट जो है अभी भी होल्ड किया हुआ है लेकिन करंट पास नहीं हो रहा है। ये इसलिए जरूरी होता है क्योंकि जो welding किया गया है वो फ्यूज हो जाए, उसे कूलिंग करने का थोड़ा सा समय मिल जाए। लेकिन इसमें हमको ध्यान ये रखना होता है कि जो कूलिंग करने का टाइम है वो इतना ज्यादा भी ना हो कि जो करंट है यानी कि जो हीट है वो इलेक्ट्रोड में पास होकर इलेक्ट्रोड को हीट कर दे। तो टाइम इतना ही रखना है कि वेल्ड नगट जो है सॉलिडिफाई हो जाए और हीट जो है इलेक्ट्रोड में पास ऑन होके इलेक्ट्रोड को हीट ना करे।
आइए दोस्तों जानते हैं कि ऑफ टाइम क्या होता है। दोस्तों ऑफ टाइम जो होता है ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट होता है और इसकी जरूरत तब पड़ती है जब आप रिपीटेड साइकिल में स्पॉट चला रहे हो। जब रिपीटेड साइकिल में स्पॉट नहीं चल रहा हो तो ऑफ टाइम की जरूरत नहीं पड़ती है। और जो ऑफ टाइम होता है बेसिकली इलेक्ट्रोड को वापस अपने पोजीशन में, पुराने पोजीशन में आने तक का जो समय लगता है उसे ऑफ टाइम कहते हैं। और दोस्तों लास्ट पैरामीटर जो है, इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, वो है वेल्ड करंट। और वेल्ड करंट जो होता है, जब हम welding करते समय जो करंट अप्लाई करते हैं फ्यूजन के लिए, उसको हम वेल्ड करंट कहते हैं। और वेल्ड करंट को डिटरमाइन करने के लिए दो पैरामीटर हमको कंट्रोल करना होता है। तो पहला तो है ट्रांसफार्मर टैप स्विच, जो कि डिटरमाइन करता है कि maximum amount of weld current कितना अवेलेबल है वो डिटरमाइन करता है। और दूसरा जो है परसेंटेज ऑफ करंट कंट्रोल, वो डिटरमाइन करता है कि percentage of available current to be use for making the weld. तो इन दोनों का हमको ध्यान रखना पड़ता है। आइए दोस्तों आप जानते हैं कि Seam Welding क्या होता है। तो दोस्तों Seam Welding जो होता है, ये Seam Welding काफी हद तक Spot welding के जैसा सिमिलर ही होता है। इसके इक्विपमेंट और उसके बाद में welding current production, control, pressing force, ये भी काफी हद तक सिमिलर ही होता है। लेकिन इसमें डिफरेंस ये है, जैसे Spot welding में स्पॉट आपका एक के बाद एक आप, आपको अप्लाई करना होता है, जबकि Seam Welding में हम रोलिंग welding करते हैं, यानी कि रोलिंग welding व्हील रहता है जो कि कंटिन्यूअस वेल्ड क्रिएट करता है, जो कि पार्ट जिनको ज्वाइन करना होता है उसमें रोलर जो होता है कंटिन्यूअसली प्रेशर और हीट अप्लाई करता है और उसको रोल करता हुआ सील करता हुआ जाता है। इसको ये डायग्राम के हिसाब से समझते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये Seam Welding का एग्जाम्पल है। ये काफी हाई स्पीड और क्लीन प्रोसेस है जो कि कंटिन्यूअस टाइट वेल्ड करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो जैसे कि Spot welding हमने देखा था, दो पार्ट दो सीट को जैसे कि वेल्ड करता है, सिमिलर तरीका यहाँ पर भी है। वहां पर वहां पर दो स्ट्रेट इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि यहाँ पर जो है हम दो रोलर का इस्तेमाल करते हैं। बाकी सारा सिस्टम सेम ही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर ये Seam Welding किया जा रहा है। Seam Welding का इस्तेमाल काफी रिगरसली फ्यूल टैंक में, ड्रम्स में और डोमेस्टिक रेडिएटर्स में किया जाता है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो फ्यूल टैंक है, फ्यूल टैंक को Seam Welding से वेल्ड किया गया है। इसके जो एजेस होते हैं ये रोलर के द्वारा कंटिन्यूअस इसमें वेल्ड नगेट्स क्रिएट होते हैं और ये लिक्विड और गैस टाइट वेल्ड क्रिएट करता है। दोस्तों Seam Welding में जो इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल किया जाता है, इलेक्ट्रोड जो होते हैं वो डिस्क शेप्ड रोलर्स होते हैं, अलग अलग शेप में आते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे कुछ शेप्स दिखाए गए हैं, flat electrode, single bevel, double bevel और कर्व शेप्ड, और इनका इस्तेमाल अलग अलग पर्पजेस के लिए किया जाता है। दोस्तों Seam Welding में करंट काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और सही करंट डिटरमाइन करने के लिए जो कुछ फैक्टर्स का ध्यान रखना पड़ता है उनमें से है types of material welding, speed, speed of हमारा welding क्या रहेगा, थिकनेस ऑफ द जॉइंट्स, हम जो सीट्स का welding करने वाले हैं उसका थिकनेस क्या है and use of water for cooling. इन सब का हमें कंसिडर करना पड़ता है सही करंट लेवल डिटरमाइन करने के लिए। लेकिन दोस्तों ऐसा कोई सेट रूल नहीं है कि करंट कितना होना चाहिए। तो इंडस्ट्री में क्या होता है, जनरली ट्रायल और एरर के द्वारा बेस्ट करंट को डिटरमाइन किया जाता है। आइए दोस्तों आप जानते हैं कि Projection welding क्या होता है। दोस्तों Projection welding जो होता है ये भी काफी हद तक Spot welding के जैसे सिमिलर ही होता है। इक्विपमेंट और सारा सेटअप भी सिमिलर होता है, लेकिन इसमें अंतर ये होता है कि जिन पार्ट्स का हमको Projection welding करना होता है तो पार्ट्स में जनरली क्या होता है, पार्ट्स में छोटे-छोटे बीड्स होते हैं। तो प्रेशर जब अप्लाई किया जाता है तो प्रेशर बीड्स के थ्रू से दूसरे पार्ट में ट्रैवल करता है और यहाँ पर लोकलाइज हीट क्रिएट होता है और फ्यूज होकर मटेरियल ज्वाइन करता है। तो इस डायग्राम में आप जो देख रहे हैं कि दो इलेक्ट्रोड है और दोनों प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं और ये जो दो पीसेस हैं जहाँ पर कि प्रोजेक्शन वेल्ड करना है, इस पार्ट में देखिए दो बीड्स हैं जो कि वेल्ड होने के बाद में यहाँ पर फ्यूज होके वेल्ड नगेट क्रिएट कर रहे हैं। और दोनों जो इलेक्ट्रोड होते हैं ये कॉपर अलॉय के बने होते हैं और इसमें वाटर सर्कुलेशन होता है कूलिंग करने के लिए। तो दोस्तों Projection welding में हम इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस का इस्तेमाल करते हैं जो कि एक या एक से अधिक एम्बॉसिंग को स्क्वीज करके, अ, मटेरियल के सरफेस में नगेट क्रिएट करता है। और नगेट जो होते हैं वो सिमिलर होते हैं Spot welding के जैसे ही। और सक्सेसफुल Projection welding के लिए हमको कुछ फैक्टर्स का ख्याल रखना पड़ता है। अ, उसमें से तीन फैक्टर मैंने यहाँ बताए हुए हैं। पहला तो है कि projection should be stiffen up. जो एम्बॉसिंग है जिसको कि हम प्रेशर डाल के स्क्वीज करके हम वेल्ड करने वाले हैं वो उतना स्टिफ होना चाहिए कि जब प्रेशर अप्लाई किया जाए तो टूटे नहीं। और जो प्रोजेक्शंस होते हैं उसमें सफिशिएंट मास होना चाहिए ताकि वो हीट ट्रांसफर को, आ, ले सके और स्पॉट को क्रिएट कर सके। और जो थर्ड एलिमेंट है कि प्रोजेक्शन जो है वो प्रॉपरली कोलैप्स होना चाहिए। जो बीड्स होते हैं जो कि स्पॉट क्रिएट करते हैं वो कोलैप्स होना चाहिए प्रॉपरली और टूट के बिखरने नहीं चाहिए, नहीं तो प्रॉब्लम क्रिएट होगा। और दोस्तों Projection welding का जो इस्तेमाल होता है, पहले तो मशीन देख लीजिए। मशीन जो है टिपिकल, अ, जो Spot welding मशीन होते हैं उसी तरह के ही होते हैं। सारा सेटअप सारा लगभग सिमिलर ही होता है। दोस्तों रेजिस्टेंस Projection welding का जो इस्तेमाल होता है उसका इस्तेमाल नट्स और बोल्ट्स को वेल्ड करने के लिए सीट्स में किया जाता है। इसके अलावा मेटल बास्केट्स, ओवन ग्रिल्स और शॉपिंग कार्ट्स को भी, अ, Projection welding से वेल्ड किया जाता है। जो मशीन का सेटअप आप देख सकते हैं कि Spot welding के जैसा ही है, सिमिलर ही रहता है, कुछ खास अंतर नहीं रहता है।
दोस्तों नेक्स्ट Resistance Welding हम जो जानने वाले हैं वो है Flash welding. दोस्तों Flash welding जो होता है ये एक तरह का Resistance Welding है जिसमें कि हम फिलर मटेरियल का इस्तेमाल नहीं करते हैं। दोस्तों Flash welding में जो मटेरियल को हमको ज्वाइन करना होता है उनको हम एक प्री डिटरमाइंड डिस्टेंस में हम उनको होल्ड करते हैं और प्रेशर अप्लाई होता है। प्रेशर अप्लाई करने के बाद में वहां पर हीट क्रिएट होता है जो कि मटेरियल को मोल्टन स्टेट में लाके, प्लास्टिक स्टेट में लाके जो प्रेशर अप्लाई होता है उसके बाद में उसको फ्यूजन होता है। दोस्तों यहाँ पर हमने basic steps of flash welding explain किया हुआ है चार स्टेप में। तो पहला स्टेप जो है इसमें हमने देखिए पार्ट्स को हमने प्रॉपरली क्लैम्प किया हुआ है और सेकेंड स्टेज में हम यहाँ पर उसको एक दूसरे के करीब में लाते हैं और करंट पास ऑन करते हैं, प्रेशर अप्लाई होता है, उसके बाद में फ्लैश क्रिएट होता है और फ्लैश क्रिएट होने के बाद में ये मटेरियल मोल्ट होते हैं, प्लास्टिक स्टेट में आते हैं और एक दूसरे से फ्यूज होते हैं। उसके बाद में करंट को टर्मिनेट किया जाता है और फिर पार्ट्स को अलग किया जाता है। और दोस्तों यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये Flash welding मशीन का टोटल सेटअप है। ये दो इलेक्ट्रोड हो गया, ये पार्ट्स को क्लैम्प किया गया है और ये फिक्स पैटर्न्स हैं और यहाँ पर welding ट्रांसफार्मर है और ये फ्लेक्सिबल लीड है और यहाँ से फोर्स अप्लाई किया जा रहा है और यहाँ पर Flash welding हो रहा है, हाई करंट अप्लाई किया जा रहा है और काफी ज्यादा स्पार्क क्रिएट हो रहा है। आइए दोस्तों अब आप लोगों को मैं common types of flash welding के बारे में बताता हूं। मैं आपको तीन तरह के Flash welding के बारे में बताऊंगा। तो पहला जो है वो एक्सियली अलाइंड वेल्ड है। इसमें जो पार्ट्स होते हैं एक दूसरे के एक्सियली अलाइंड रहते हैं और एक साइड जो रहता है वो फिक्स्ड रहता है और दूसरा साइड जो रहता है इसमें मूवेबल रहता है। बाकी का सारा सिस्टम सेम ही है, करंट अप्लाई होता है, प्रेशर अप्लाई होता है और यहाँ पर फ्यूजन होके जॉइंट क्रिएट होता है। दूसरा जो है ये रिंग टाइप Flash welding है और इसमें भी सिस्टम सेम ही रहता है। एक साइड में फिक्स पैटर्न है, दूसरा मूवेबल पैटर्न है और इसमें सर्कुलर पार्ट्स को हम फ्यूजन करके वेल्ड करते हैं और यहाँ पर ये welding के बाद का क्रॉस सेक्शन दिखाया गया है। यहाँ पर ये वेल्ड जॉइंट क्रिएट हुआ है। और third type of flash weld जो है ये मीटर वेल्ड है। यहाँ पार्ट्स को एंगुलर कंडीशन में रखा जाता है और बाकी कंडीशन भी सेम है। यहाँ फिक्स पैटर्न है और मूवेबल पैटर्न है और प्रेशर और करंट अप्लाई करने के बाद में यहाँ पर फ्यूज किया जाता है और ये जो है क्रॉस सेक्शन है आफ्टर welding. आइए दोस्तों अब आप लोगों को मैं कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बताता हूं Flash welding का। तो पहले हम समझ लेते हैं कि इसके एडवांटेजेस क्या क्या हैं। तो दोस्तों पहले जान लेते हैं कि एडवांटेजेस ऑफ Flash welding क्या है। तो फ्लेक्सिबल क्रॉस सेक्शन शेप्स को हम वेल्ड कर सकते हैं, फ्लेक्सिबल पोजिशनिंग कर सकते हैं सिमिलर क्रॉस सेक्शन पार्ट्स का, और इसमें अगर कुछ इंप्योरिटीज रहती है तो इंप्योरिटीज को हम रिमूव कर सकते हैं अपसेट एक्ट के टाइम में। और इसमें सरफेस प्रिपरेशन की उतनी जरूरत नहीं पड़ती है अनटिल अनलेस आप लार्ज पार्ट को वेल्ड कर रहे हो।
और ये रिंग्स को भी अलग अलग क्रॉस सेक्शन के रिंग्स को भी वेल्ड कर सकता है। और इसमें जो हीट अफेक्टेड जोन रहता है इसमें काफी कम रहता है कंपेयर टू अपसेट welding में। कुछ लिमिटेशन जो है Flash welding के वो भी जान लेते हैं। welding के टाइम में ये three phase primary power line में ये थोड़ा सा अनबैलेंस क्रिएट करता है और जो मोल्टन मटेरियल welding के टाइम में जो निकलते हैं, मोल्टन पार्टिकल निकलते हैं, ये फायर हाजार्ड क्रिएट करते हैं, यानी कि इसमें आग वगैरह लगने की चांसेस रहती है, काफी बड़ा स्पार्क निकलता है इससे। और फ्लैश मटेरियल को निकालने के लिए स्पेशल इक्विपमेंट की जरूरत पड़ती है और स्मॉलर क्रॉस सेक्शन को जब वेल्ड करना होता है थोड़ा सा अलाइनमेंट में दिक्कत होती है। और पार्ट जो हमें वेल्ड करना होता है वो जनरली आइडेंटिकल क्रॉस सेक्शन का हो तो बेहतर होता है, नहीं तो थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट होता है। दोस्तों Flash welding के जो टिपिकल एप्लीकेशंस हैं, butt welding of matching section, matching section को हम welding करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, चेन लिंक्स को वेल्ड करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, रेलवे लाइंस को जोड़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं, विंडो फ्रेम्स हो गए, एरो इंजन रिंग्स हो गए, कार व्हील रिम्स और metal strips in rolling mills, इन सब के लिए हम टिपिकली इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको कुछ फोटोग्राफ दिखा देता हूं कुछ एग्जाम्पल के तौर पे। तो यहाँ पर आप जो देख रहे हैं दोस्तों, ये रेल रोड्स को जोड़ने के लिए Flash welding का इस्तेमाल किया जा रहा है। यहाँ पर रेल्स को जोड़ा जा रहा है, यहाँ फ्लैश क्रिएट किया जा रहा है, फ्लैश वेल्ड किया जा रहा है और ये welding होने के बाद का कंडीशन है। तो काफी देखिए बड़ा ही फ्लैशेस इसमें है जो कि क्लीन करने की जरूरत पड़ती है। और इसके अलावा कॉपर और एल्युमिनियम बस बार्स को भी जोड़ने के लिए Flash welding का इस्तेमाल किया जाता है। आइए दोस्तों आप जानते हैं कि Stud Welding जो एक तरह का Resistance Welding ही है, ये क्या है। दोस्तों Stud Welding जो है ये भी एक तरीके का Flash welding प्रोसेस ही है, लेकिन इसमें होता क्या है कि जो सीट्स या जो बॉडी होता है जिसमें हमको Stud Welding करना होता है, जनरली उसमें कुछ प्री फॉर्म पार्ट्स जैसे कि नट्स होते हैं या बोल्ट्स होते हैं, हम उसको बेस मटेरियल में जोड़ते हैं। और इसमें जो हम फास्टनर का इस्तेमाल करते हैं वो जनरली टिपिकली थ्रेडेड, अनथ्रेडेड और टैप्ड के कंडीशन में फॉल करते हैं। और काफी सारी जगहों में ऑटोमेशन का भी इस्तेमाल होता है जहां पर कि जो बोल्ट्स वगैरह जो Stud Welding करना होता है उसको मशीन से ऑटोमेटिकली फिट किया जाता है और welding इक्विपमेंट का इस्तेमाल करके उसको जोड़ा जाता है। टिपिकली ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में जहां पर काफी हाई वॉल्यूम में Stud Welding का इस्तेमाल किया जाता है उसमें काफी हद तक ऑटोमेशन मिलता है, जहां पर कि नट और या जो स्टड्स वगैरह रहते हैं उसको ऑटोमेटिक इक्विपमेंट से फीड किया जाता है। दोस्तों Stud Welding में हम जो इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल करते हैं ये काफी तरह के हो सकते हैं। तो टिपिकली छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं या थ्रेड रॉड होते हैं या हैंगर होते हैं, उनका भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं एज एन इलेक्ट्रोड welding करने के लिए। और Stud Welding को स्टड आर्क welding भी कहते हैं। और काफी सारे जगहों में पोर्टेबल Stud Welding गन का भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि काफी फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है welding करने के लिए और हाई वॉल्यूम welding में इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पर आप जो देख रहे हैं दोस्तों, डायग्रामेटिकली एक्सप्लेन किया गया है Stud Welding प्रोसेस को चार फेजेस में। तो पहला फेज जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सेरामिक फेरूल है उसको वर्क पीस में जोड़ा जा रहा है। तो पहले यहाँ पर पुश किया गया, प्रेशर अप्लाई किया गया स्टड के द्वारा। और दूसरे फेज में यहाँ पर आर्क क्रिएट हो रहा है सेरामिक फेरूल और पार्ट के बीच में। और थर्ड फेज में जो आर्क है ये मोल्टन वेल्ड मटेरियल में क्रिएट हो रहा है, यानी कि जो फेरूल है वो पार्ट में फ्यूज हो रहा है। और लास्ट फेज में देख रहे हैं ये ये फ्यूज्ड पार्ट है, यानी कि यानी कि सेरामिक फेरूल जो है ये पार्ट में वेल्ड हो गया है। ये टिपिकल सीक्वेंस है Stud Welding प्रोसेस का। और यहाँ पर दोस्तों आप जो देख रहे हैं ये टिपिकल Stud Welding मशीन का जो सेटिंग है वो दिखाया गया है। ये Stud Welding मशीन है और यहाँ पर देखिए पावर सोर्स है और उसके बाद में ये मेन मटेरियल है जहां पर कि स्टड को वेल्ड करना है और ये मूवेबल welding गन है और यहाँ पे पार्ट को फ्यूज किया जा रहा है। ये अर्थिंग किया गया है मदर मटेरियल में और यहाँ पर देख सकते हैं ये ये एक्चुअल में प्रोसेस चल रहा है। आइए दोस्तों आप जानते हैं कि Percussion welding क्या होता है। दोस्तों Percussion welding जो होता है और बाकी welding हमने जो देखा इसमें जो मेजर डिफरेंस है कि Percussion welding जो है ये डिसिमिलर मेटल को भी जोड़ सकता है और Percussion welding के टाइम में हाई टेम्परेचर आर्क क्रिएट होता है जो कि डिसिमिलर मटेरियल को भी जोड़ सकता है। और Percussion welding जो है ये हाई टेम्परेचर आर्क क्रिएट करता है बहुत ही शॉर्ट टाइम के लिए, जो कि बहुत ही जल्दी वेल्ड जॉइंट को क्रिएट करता है। और जैसे ही इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज होता है इमीडिएटली प्रेशर अप्लाई किया जाता है और मटेरियल को जोड़ा जाता है। और इसे Percussion welding कहने का एक कारण ये भी है कि मटेरियल को जब प्रेशराइज करते हैं तो ये बहुत ही परक्यूसिव मैनर में मटेरियल को जोड़ता है। आइए अब कुछ एडवांटेज जानते हैं Percussion welding का। Percussion welding जो है ये Flash welding या अपसेट welding के तरह ही होता है, लेकिन ये कुछ कॉम्प्लेक्स माना जाता है क्योंकि Percussion welding में वेल्ड जॉइंट में इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज का इस्तेमाल किया जाता है और इमीडिएटली इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज करने के बाद में प्रेशर अप्लाई किया जाता है मटेरियल को ज्वाइन करने के लिए। Percussion welding का जो इस्तेमाल किया जाता है डिसिमिलर मटेरियल को जोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और उन कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है जहाँ पर कि हम फ्लैश इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। और जो स्मॉल क्रॉस सेक्शनल मटेरियल्स रहते हैं उनको जोड़ने के लिए भी Percussion welding का इस्तेमाल किया जाता है। कुछ और एडवांटेजेस है Percussion welding के दोस्तों, उसमें से एक तो है कि इसमें जो हीट अफेक्टेड जोन रहता है ये काफी कम रहता है और इसमें जो साइकिल टाइम रहता है ये काफी कम रहता है, यानी कि साइकिल टाइम जो होता है ये 16 मिली सेकेंड तक हो सकता है, इतना कम रहता है। तो आपकी प्रोडक्टिविटी काफी फास्ट रहती है इसमें। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि Percussion welding को डायग्रामेटिकली एक्सप्लेन किया गया है। तीन स्टेज में मटेरियल को यहाँ पर सेट किया गया, यहाँ पर इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज क्रिएट हो रहा है और उसके बाद प्रेशर अप्लाई करने के बाद में मटेरियल को फ्यूज किया गया है। दोस्तों आप जानते हैं कि हाई फ्रीक्वेंसी Resistance Welding क्या होता है। दोस्तों हाई फ्रीक्वेंसी Resistance Welding जैसा कि नाम बता रहा है, इसमें काफी हाई फ्रीक्वेंसी का रेजिस्टेंस इस्तेमाल किया जाता है और जो टिपिकल फ्रीक्वेंसीज होती है वो 80 से लेके 800 किलो हर्ट्ज तक का हो सकता है। और इसके लिए solid state inverter power source का इस्तेमाल किया जाता है। इसका की आउटपुट रेंज जो है 50 टू 1800 किलोवाट तक हो सकता है। और दोस्तों हाई फ्रीक्वेंसी Resistance Welding में जो करंट फ्लो होता है ये ऊपरी सरफेस में, काफी ऊपरी सरफेस में फ्लो करता है, जिसको कि स्किन इफेक्ट भी कहते हैं। अब चूँकि इस welding प्रोसेस में काफी small amount of material heat होता है welding इंटरफेस में, इसलिए काफी हाई स्पीड में हम इसको हाई वॉल्यूम प्रोडक्शन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और ये काफी हाई एनर्जी एफिशिएंट भी होता है। दोस्तों हाई फ्रीक्वेंसी Resistance Welding का जो सेटअप है आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये काफी हद तक सिमिलर है Seam Welding के जैसा। इसमें भी रोलर्स हैं जो कि रोल कर रहे हैं इन मटेरियल को ट्यूब के फॉर्म में और यहाँ पर करंट अप्लाई हो रहा है और यहाँ पर कंटिन्यूअस वेल्ड क्रिएट हो रहा है।
लेकिन यहाँ पर डिफरेंस सिर्फ यह है कि यहाँ पर जो फ्रीक्वेंसी इस्तेमाल की जाती है वो काफी हाई लेवल का होता है और इसका जो टिपिकल एप्लीकेशन है वो रोल फॉर्मिंग ऑफ ट्यूब्स में इस्तेमाल किया जाता है। आइए अब जानते हैं कुछ एडवांटेजेस और कुछ limitations high frequency resistance welding के। और सबसे बड़ा एडवांटेजेस जो है हाई फ्रीक्वेंसी Resistance Welding का कि काफी सूटेबल है हमारे हाई स्पीड welding करने के लिए, लार्ज रेंजेस ऑफ मटेरियल, अलग-अलग तरह के मटेरियल्स को हम इसमें वेल्ड कर सकते हैं, जैसे कि स्टील्स हो गए, स्टेनलेस हो गए, एल्यूमिनियम हो गए, कॉपर हो गए, ब्रास और टाइटेनियम। इनको हम सक्सेसफुली इस प्रोसेस से हम जोड़ सकते हैं। और इस welding प्रोसेस में अगर आपके welding करते समय में, welding के दौरान में उसके आसपास में अगर एयर फ्लो कर रहा है तो भी कुछ खास फर्क नहीं पड़ता है और वेल्ड जॉइंट में अंतर नहीं पड़ता है। लेकिन हाँ, अगर आप टाइटेनियम को वेल्ड करने के लिए शील्डिंग गैस के रूप में आर्गन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो हो सकता है कि अगर हवा चल रही हो तो प्रॉब्लम होगा। और दोस्तों, इसमें सबसे बड़ा लिमिटेशन जो है कि आप इसको स्लो स्पीड में इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, इसको मैनुअल प्रोसेस में आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, और जहां पर आप इसको बंद करके रीस्टार्ट करने की कोशिश करेंगे तो इसमें जो डिसकंटिन्यूटी रहती है, यानी जो प्रॉब्लम रहेगा या डिफेक्ट रहेगा, वो क्लियरली विजिबल रहेगा, जो कि एक प्रॉब्लम है, और उस डिसकंटिन्यूटी को रिपेयर करना भी मुश्किल होता है। और दोस्तों, हाई फ्रीक्वेंसी Resistance Welding का जो एप्लीकेशंस है, इसको पाइप और ट्यूबिंग में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि काफी हाई वॉल्यूम में मास प्रोडक्शन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि आज के प्रोग्राम से आपको Resistance Welding, Resistance Welding के जो टाइप्स हैं उनको समझने में क्लैरिटी मिली होगी। वीडियो कैसा लगा आपको, आप अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में जरूर डालें। वीडियो अगर पसंद आया तो उसे लाइक करना ना भूलें और इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करें। हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। टेक केयर, जय हिंद।